हेलो फ्रेंड, GK विद्यालय चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम GK के टॉप ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव question करेंगे जो कि previous year question paper से उठाए गए हैं। ये क्वेश्चन chsl के, cpo के, Railway के, Delhi police, UP police, Punjab police, इन सभी क्वेश्चन से उठाए हुए क्वेश्चन हैं। ये ऐसे क्वेश्चन हैं जिसको स्टूडेंट्स ज़्यादातर क्या करते हैं, स्किप करते हैं। सो, आज की इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को अच्छी तरह करेंगे ताकि दोबारा आने वाले एग्जाम में आप इसको स्किप ना करें। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा देखा करें और सब्सक्राइब कीजिए करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मैं और मोटिवेटेड हूँ अपनी वीडियो को आगे बनाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं। पूर्व मीमांसा दर्शन related with which of the following philosopher. पूर्व मीमांसा किस फिलोसोफर से जुड़ा हुआ है? देखिए क्या होता है कि हमारे इंडियन स्कूल फिलोसफी में सिक्स फिलोसोफर हैं, या ऐसे कह लो कि हमारे इंडियन स्कूल के सिक्स फिलोसफी है जिसको हम षठ दर्शन कहते हैं, षठ दर्शन कहते हैं, षठ दर्शन कहते हैं। हर एक फिलोसोफर की अपनी अपनी फिलोसफी है। तो पूर्व मीमांसा किसकी फिलोसफी है? ऑप्शन सी, जैमिनी की, जैमिनी के। अगर हम बदरैन की बात करें तो इनकी फिलोसफी क्या नाम है? उत्तर मीमांसा, उत्तर मीमांसा। अगर हम गौतम की बात करें तो इनका क्या ना, इनकी फिलोसफी क्या नाम है? न्याय दर्शन, न्याय। कपिल का क्या है? सांख्य दर्शन, सांख्य दर्शन। पतंजलि की क्या है? योग दर्शन। पतंजलि का क्या है? योग दर्शन। नेक्स्ट करते हैं, which one of the largest Pitaka of the Buddhist literature. Buddhist literature का सबसे बड़ा पिटक कौन सा है? टोटल तीन पिटक हैं, विनय पिटक, सूत पिटक, अभिधम्मा पिटक, ये तीन पिटक हैं। इनमें से सबसे बड़ा कौन सा पिटक है? तो आंसर रहेगा सूत पिटक। क्या? सूत पिटक, जो किससे जुड़ा हुआ है? इस पिटक में बुद्ध, बुद्ध जी की सभी सरमन्स का एक कलेक्शन है। किसमें? सूत पिटक में। विनय पिटक किससे जुड़ा हुआ है? ये बुद्ध मठ के जितने भी डिसिप्लिन्स वगैरह हैं हम किसमें पढ़ते हैं? विनय पिटक में पढ़ते हैं। अभिधम्मा पिटक में क्या करते हैं हम? बुद्ध रिलीजन से जुड़े हुए जितने प्रिंसिपल हैं, जितनी फिलोसफी हैं, हम किसमें पढ़ते हैं? अभिधम्मा, अभिधम्मा पिटक में पढ़ते हैं। दोस्तों, गौतम बुद्ध को हम आ, सांख्य मुनि के नाम से जानते हैं, सांख्य मुनि या तथागत नाम से भी जानते हैं। Next question, who among the following introduce gold coin first time in India. Bharat में सोने के सिक्के सबसे पहले किसने चलाए थे? Indo Greek, Kushan, Gupta dynasty या साका डायनेस्टी?
तो इसका आंसर रहेगा A Indo Greek dynasty. Indo Greek इन्होंने क्या है, इंडिया में सबसे पहले गोल्ड कॉइन चलाए थे। अगर हम कुषाण की बात करें तो इंडिया में प्योर गोल्ड के सिक्के किसने चलाए थे? कुषाण ने। चरक कुषाण के राज का एक फिजिशियन था। चरक इसके राज का एक फिजिशियन था। अगर हम गुप्त डायनेस्टी की बात करें तो सबसे सबसे ज़्यादा सोने के सिक्के किसने जारी किए थे? गुप्त डायनेस्टी ने। Next question, who was the real founder of Muslim empire? Muslim empire का रियल फाउंडर कौन है? मोहम्मद गौरी, बाबर, मोहम्मद बिन कासिम या कुतुबुद्दीन ऐबक? तो इसका आंसर रहेगा A Mohammad Ghori. Mohammad Ghori real founder था मुस्लिम एम्पायर का। सबसे पहले भारत में मुस्लिम मोहम्मद बिन कासिम ने हमला किया था, पहला मुसलमान था, पर ये अपना एम्पायर स्थापित ना कर पाया था। सो, किसको किसको फाउंडर मानते हैं? मोहम्मद गौरी को हम मुस्लिम एम्पायर का फाउंडर मानते हैं। बाबर किसका है? मुगल एम्पायर का। कुतुबुद्दीन ऐबक स्लेव डायनेस्टी का, स्लेव डायनेस्टी का। ये पो, पोलो खेलते वक्त गिर के मर गया था ये। Which one of the first Afghan dynasty in of India? इनमें से कौन सी डायनेस्टी है जो अफगानिस्तान के से बिलोंग करते हैं? तो आंसर रहेगा B Lodi dynasty, B Lodi dynasty. अगर हम दोस्तों बात करें तो सबसे जो ऐसी कौन सी डायनेस्टी जो सबसे ज़्यादा टाइम तक शासन किया है, तो इसका आंसर क्या रहेगा? तुगलक डायनेस्टी। तुगलक डायनेस्टी ने नियर अबाउट 93 ईयर तक मतलब कि राज किया है, जैसे कि 1320 से लेके 1413 ईस्वी तक। अगर सबसे छोटी की बात करें तो वो कौन हो जाएगा? Khilji dynasty. Khilji dynasty, Khilji dynasty 1290 से 1320। Who was the founder of Servant of India Society? Servant of India Society का फाउंडर कौन है? गोपाल कृष्ण गोखले, ज्योतिबा बाई फुले, एम एन रॉय या बी आर अंबेडकर? तो इसका आंसर रहेगा ए गोपाल कृष्ण गोखले, जो कि महात्मा गांधी के पॉलिटिकल गुरु भी रह चुके हैं। अगर हम कोई पूछे कि सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की है, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की है, तो ज्योतिबा बाई फुले। कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किसने की है? कम्युनिस्ट पार्टी की M N Roy 1920। B R Ambedkar के बारे में सबको पता होगा, ही इज द फाउंडर या father of constitution.
Which bomb dropped by USA on Hiroshima 6 August 1945? USA ने हिरोशिमा पे जो बम गिराया था उस बम का क्या नाम था? Little boy, fat man, hydrogen bomb या ए बी दोनों? तो इसका आंसर रहेगा ए, लिटिल बॉय। अगर बी ऑप्शन की बात करें फैट मैन, तो ये क्या गिराया था? नागासाकी, नागासाकी में 9 अगस्त को। हाइड्रोजन बम की बात करें, ये किस प्रिंसिपल बेस है? न्यूक्लियर, न्यूक्लियर फ्यूजन, फ्यूजन याद रखना फ्यूजन। ये एटम बम से थाउजेंड टाइम क्या है, पावरफुल है। एटम बम किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है? Nuclear fission. नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम। Which one is the most destructive wave of the earthquake? जो जब अर्थक्वेक आता है उसमें से तीन वेव्स निकलती हैं, सबसे खतरनाक या सबसे डिस्ट्रक्टिव कौन सी होती है? P waves, S wave, L wave या कोई नहीं? तो इसका आंसर रहेगा C, L waves. C L waves. L waves क्या है? ये मतलब कि सॉलिड, लिक्विड, गैस सभी में ये क्या है, गति करती हैं, सभी में ये चलती हैं, इसलिए सबसे ज़्यादा खतरनाक यही हैं। अगर जब अर्थक्वेक आता है तो सबसे पहले पी वेव हैं हर जगह पे पहुंचती हैं, पी वेव हर जगह पर पहुंचती हैं। एस वेव सिर्फ सॉलिड में ही मूव करता है। अगर हम बात करें अर्थक्वेक से जब जो नुकसान होता है तो उससे जो नुकसान होता है तो किस स्केल से मापा जाता है? उसका नाम है मार्केली स्केल। क्या नाम है? मार्केली स्केल। अर्थक्वेक किससे नापा जाता है? रिक्टर स्केल से, Richter scale. Next question, which one is the longest river of Sri Lanka? Sri Lanka की सबसे लंबी नदी कौन सी थी? महावेली गंगा, कालू गंगा, केलानी गंगा या ज्ञान गंगा? यहाँ पे गिन गंगा होगा। तो इसका आंसर क्या रहेगा? ए, महावेली गंगा, जिसकी लंबाई कितनी है? 345 किलोमीटर, 345 किलोमीटर। श्रीलंका का पुराना नाम क्या था? साइलोन, साइलोन। यहाँ के पीएम का क्या नाम है? महिंदा राव राजपक्षे। और उनके इनके भाई हैं जो प्रेसिडेंट बने हैं, गोटाबाये राजपक्षे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम। Which one is the highest mountain of Africa? Africa का सबसे हाईएस्ट माउंटेन कौन सा है? Mount McKinley, Mount Elbrus, Mount Kosciuszko या किलिमंजारो?
तो हमारा आंसर रहेगा यहाँ पे डी, किलीमंजारो। माउंट मैकिनले कहाँ का पर्वत है, किस कॉन्टिनेंट का? नॉर्थ अमेरिका का। एल्ब्रस कहाँ का है? यूरोप का। ई से ई से याद रखना। कोजिस्को कहाँ का है? ऑस्ट्रेलिया का है। कैसे याद रखा है मैंने? ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पे के के फॉर कंगारू एंड ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। हम अफ्रीका कॉन्टिनेंट को क्या कहते हैं? डार्क कॉन्टिनेंट कहते हैं। अफ्रीका में ही सबसे बड़ी लंबी नदी है जिसका नाम है नील नदी, जो लेक विक्टोरिया से निकलती हुई सहारा मरुस्थल को जाती है। सबसे लंबी नदी है, इसकी लंबाई कितनी है? Six six nine two kilometre. Next question, which river cuts two time to Capricorn lines? Capricorn line यानी मकर रेखा कौन सी रिवर दो बार काटती है? जैसे कि ये ग्लोब हो गया, ये इक्वेटर हो गया, ये कैंसर होगी लाइन, ये कैप्रिकॉर्न है। तो कैप्रिकॉर्न लाइन को, कैप्रिकॉर्न लाइन को कौन दो बार काटता है? तो यहाँ पे आंसर होगा ए, लिम्पोपो रिवर। अगर मैं बात करूँ माही रिवर किसको दो बार काटती है, किसको काटती है, तो क्या आंसर आएगा? कर्क रेखा को। कोंगो किसको दो बार काटती है? इक्वेटर को, इक्वेटर को। अगर मैं बात करूं कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा या इक्वेटर, ये तीनों जो लाइनें किस कॉन्टिनेंट से पास होती हैं, किस कॉन्टिनेंट में से पास होती हैं, तो आंसर रहेगा अफ्रीका। क्या? अफ्रीका। कैप्रिकॉर्न कहाँ से पास होती है? ये ये भी अफ्रीका से पास होती है तीनों। अच्छा, भारत में कौन सी पास होती है लाइन? मकर रेखा। Viticulture related with which of the farming, which of the following farming? Viticulture किस फार्मिंग को जाना जाता है? वेजिटेबल्स, फ्लावर्स, ऑर्चार्ड या ग्रेप्स? तो काफ़ी आसान आंसर है, इसका आंसर क्या रहेगा? D, grapes. हॉर्टिकल्चर क्या कहते हैं? ऑर्चार्ड। फ्लोरिकल्चर क्या कहते हैं? Flower, flowers farming. Next question, Tubul river project is located. Tubul river project कहाँ पे है? झारखंड, जम्मू कश्मीर, महाराष्ट्र या डी वेस्ट बंगाल। तो इसका आंसर क्या रहेगा? अगर हम बात करें डी, पहले आंसर को एलिमिनेट करते हैं। वेस्ट बंगाल में कौन सा है? मयूराक्षी, मयूर, मयूराक्षी याद रखना, मयूराक्षी। महाराष्ट्र में कौन सा है? महाराष्ट्र में है जायकावाड़, जायकावाड़ गोदावरी रिवर पे है। झारखंड में कौन सी है? तिलैया, तिलैया, तिलैया। अगर तो आंसर क्या होगा हमारा? तुबुल कहाँ का है? जम्मू कश्मीर। किस रिवर पे है? चिनाब रिवर पे, नहीं सॉरी जेलहम रिवर पे, जेलहम रिवर पे। और प्रोजेक्ट की बात करें जम्मू कश्मीर की तो याद रखना एक बगलिहार, बगलिहार काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पेपर में आता है। और Dulhasti, Dulhasti. Next question, fourth five year plan based on which model? जो चौथा प्लान था किस मॉडल में डिपेंड था? Harrod Domar model, PC Mahalanobis Nobel model, D R Gadgil या डब्ल्यू मिलर? तो इसका आंसर रहेगा सी, गाडगिल मॉडल पे। किस पे? गाडगिल। अगर जो पहला फाइव ईयर प्लान था किस पे डिपेंड था, ये किस मॉडल पे बेस्ड था? हैरोड डोमर मॉडल पे। दूसरा फाइव ईयर प्लान किस पे था? पीसी महालनोबिस पे। इन्हीं के नाम पे क्या है, 29 जून को क्या मनाते हैं हम? स्टैटिक्स डे मनाते हैं, स्टैटिक्स डे मनाते हैं। डब्ल्यू मिलर ये किस फाइव ईयर प्लान पे बेस्ड मॉडल है? ये ये हमारा रहेगा सेवन्थ। सभी जो इन्फॉर्मेशन है याद रखना। Which, which launch maximum time budget in Lok Sabha? यहाँ पे क्वेश्चन गलत पूछा गया, यहाँ पे आएगा हु, किसने बजट को ज़्यादा बार लोकसभा में पेश किया है? पी चिदम्बरम, मनमोहन सिंह, मोरारजी देसाई या जवाहरलाल नेहरू? तो इसका आंसर क्या रहेगा? सी, मोरारजी देसाई। कितनी बार? टेन टाइम्स, दस बार। पी चिदम्बरम ने कितनी बार पेश किया है? Eight times. जवाहरलाल नेहरू कब पेश किया था? 1958 में। तभी से 28 फरवरी को क्या है हमारा बजट पेश होता था, बट अब कितना, अब कब हो गया है? फर्स्ट फेब को होता है। 1924 से क्या हुआ था? Railway बजट अलग से पेश होने लगा था आम बजट से। अगर बात करें जो बजट है किस आर्टिकल में आता है? 112। अगर स्टेट का बजट किस में आता है? Article number 202। Next question, which union territory has CM after Delhi? Delhi के बाद ऐसा कौन सा मतलब कि केंद्र शासित प्रदेश है जहाँ पे सीएम है? जम्मू कश्मीर, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार या पुडुचेरी? तो इसका आंसर क्या रहेगा? डी, पुडुचेरी। क्या नाम है? वेलु नारायण स्वामी, वेलु नारायण स्वामी। अगर हम बात करें लक्षद्वीप के जो, जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है उनका क्या नाम है? उनका नाम है दिनेश वार शर्मा। दिनेश, दिनेश याद रखना, दिनेश। जम्मू कश्मीर के कौन है? जम्मू कश्मीर के गिरीश चंद्र मुर्मूर, मुर्मूर याद रखो, मुर्मूर। अगर लद्दाख का पूछे तो लद्दाख कौन है? लद्दाख के हैं माथुर।
माथुर। लद्दाख में दो ही डिस्ट्रिक्ट हैं, ये पेपर में आया था इस बार chsl के। दिल्ली के अगर पूछे गवर्नर लेफ्टिनेंट जनरल कौन है तो उनका क्या नाम है? अनिल, अनिल बैजाल। अनिल याद रखना सिर्फ, Anil Baijal. How many Rajya Sabha member become the prime minister of India, यानी कि ऐसे, ऐसे, ऐसे कितने राज्यसभा के मेंबर थे जो हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं? 3, 4, 2 या 5? तो इसका आंसर रहेगा 4 राज्यसभा के ऐसे मेंबर हैं जो हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। तो इनसे उसमें सबसे पहले कौन है? 1966 में इंदिरा गांधी, 96 में एच डी देवीगौड़ा, उसके बाद क्या है आई के गुजराल 1997 में, आई के गुजराल 1997 या 8 में, उसके बाद क्या है लास्ट 2004 से 14 तक Manmohan Singh, the great Manmohan Singh. Next, who is the highest law officer of India? India का हाईएस्ट लॉ ऑफिसर किसे माना जाता है? Attorney general, comptroller general, advocate general of state या CVC chief vigilance commissioner. Answer क्या रहेगा? ए। किस आर्टिकल के तहत? 76। कौन है हमारा auditor attorney general? Venugopal, Venugopal. CAG की बात करें तो कैग किस आर्टिकल में आता है? 148। कौन है? राजीव महर्षि। एडवोकेट जनरल किस आर्टिकल में आता है? 165, ये स्टेट का है। तो सीवीसी कौन है हमारे देश के? चीफ विजिलेंस कमिश्नर, मैंने पिछली वीडियो में बताया है, संजय कोठारी, संजय कोठारी। अगर पूछे CIC, CIC chief information commissioner, वो कौन है? Bimal Julka, Bimal Julka. Next, which one of the following is known as brown coal? भूरा कोयला किसको कहते हैं? एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट या पीट? काफी आसान क्वेश्चन है साइंस का ये। क्या आंसर रहेगा? सी, लिग्नाइट। लिग्नाइट। सबसे खराब कोयला कौन सा है? पीट, जिसमें बहुत ज़्यादा धुआं निकलता है जब जलाते हैं तो। घरों में कौन सा कोयला यूज होता है? बिटुमिनस। और सबसे बढ़िया कोयला कौन सा है? एंथ्रासाइट, सबसे बेस्ट कोयला है, कार्बन बहुत कम होती है इसमें। Next, which instrument use to measure speed and power of air? Air की गति और पावर को नापने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज होता है? एनोमीटर, फैदोमीटर, बिनोक्यूलर या मैनोमीटर। अगर हम बात करें मैनोमीटर तो ये क्या है? एयर प्रेशर नापता है, एयर प्रेशर। बिनोकुलर, बिनोकुलर से क्या नापते हैं? दूर की चीज, दूर की चीज देखते हैं हम, दूर की चीज। फैदोमीटर से समुद्र की गहराई, ओशन की गहराई। एनोमीटर, हमारा आंसर क्या रहेगा? एनोमीटर। हम स्पीड और पावर किससे मापते हैं एयर की? एनीमोमीटर से।
झावेरी सिस्टर किस क्लासिकल डांस से संबंधित हैं? झावेरी सिस्टर किस क्लासिकल डांस से संबंधित हैं? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। मणिपुरी, ओडिसी, कुचिपुड़ी या कथकली? तो इसका आंसर रहेगा ए, मणिपुरी। क्या? मणिपुरी। कथकली कहाँ का डांस है ये? केरला का। कहाँ का? केरला का। अच्छा, आप दोस्तों मेरे कमेंट बॉक्स में बताना कि कुचिपुड़ी कहाँ का डांस है, कुचिपुड़ी कहाँ का क्लासिकल डांस है। दूसरा क्वेश्चन है कि हेमा मालिनी कौन सा डांस करती हैं, हेमा मालिनी कौन सा डांस या डांस फॉर्म से जुड़ी हैं। तो तीसरा क्वेश्चन है श्रीदेवी, श्रीदेवी किस डांस फॉर्म से जुड़ी हुई हैं। दोस्तों अगर आपको तीनों आंसर आते हैं जरूर कमेंट बॉक्स में जरूर जरूर लिखना। Next question, world wild life day, world wild life day कब मनाया जाता है? 19 जनवरी, 24 फरवरी, 3 मार्च या 7 अप्रैल? तो इसका आंसर रहेगा third of March, third of March. 19 जनवरी क्या मनाया जाता है? Pulse polio day, pulse polio day. 24 फरवरी क्या मनाया जाता है? Central excise day, central excise day. Seventh March, seventh April क्या मनाया जाता है? World, world health day, world health day मनाया जाता है। Next question, which one of the following Indian newspaper available on internet first time? Internet पे सबसे पहला इंडियन न्यूज़पेपर कौन था? Times of India, Tribune, Indian Express या द हिंदू? तो इसका आंसर रहेगा डी, द हिंदू। काफ़ी believable न्यूज़पेपर है करंट अफेयर के लिए। वेलिंगटन कप किस गेम से जुड़ा हुआ है? वेलिंगटन कप किम किस जो गेम से जुड़ा हुआ है? Football, hockey, golf, badminton. तो इसका आंसर क्या रहेगा? बी, हॉकी। अगर पूछे बैटन कप किससे जुड़ा हुआ है? बैटन कप ये भी हॉकी से ही जुड़ा हुआ है। अगर पूछे सुब्रतो कप किससे जुड़ा हुआ है? सुब्राटो, सुब्राटो किससे जुड़ा हुआ है? फुटबॉल से। किससे? फुटबॉल से। डेविस कप भी फुटबॉल से ही जुड़ा हुआ है। गोल्फ की बात करें तो ये किससे जुड़ा हुआ है? वॉकर कप से, वॉकर कप। बैडमिंटन से कौन जुड़ा हुआ है? नारंग, नारंग, चड्ढा कप, थॉमस, उबर, ये सभी किससे जुड़े हुए हैं? बैडमिंटन से। फीडे कप किससे जुड़ा हुआ है? इसका आंसर अगर आता है तो कमेंट बॉक्स में बताना। लास्ट क्वेश्चन हमारा रहेगा, what is the parliament name of Israel? Israel की पार्लियामेंट का क्या नाम है?
B Knesset, B Knesset. Iraq का क्या नाम है? मजलिस। शोरा कहाँ का है? अफगानिस्तान का। ड्यूमा कहाँ का है? रूस का। डाइट कहाँ की है? जापान की। तो दोस्तों ये 25 क्वेश्चन थे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, जो सभी प्रीवियस एग्जाम में पूछे हुए थे। अगर दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर ज़रूर देखना और लाइक और शेयर ज़रूर करना। Thank you दोस्तों।